अक्सर ही घरों में चावल बच जाते हैं और हम सोचते हैं कि अब इन बचे हुए चावलों का क्या करें। तो अब चिंता की कोई बात नहीं, क्योंकि इन बचे हुए चावलों से इतनी सारी रेसिपीज़ बन सकती हैं कि आप जानबूझकर चावल बचाना चाहेंगे। तो उन्हीं में से चलिए एक रेसिपी आज बनाते हैं। तो ये एक बाउल के लगभग में चावल बच गया है, तो इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में डालकर थोड़े से पानी की सहायता से पीस लेंगे। तो हम एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़े-थोड़े चावल करके डालेंगे। तो हमने लगभग आधा चावल डाला है और थोड़ा सा पानी डाला है और अब हम इसे पीस लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह का एक फ़ाइन पेस्ट तैयार हो जाता है। हमने ज़्यादा भी पतला नहीं रखा है, बहुत ही चिकना पेस्ट है। इसी तरह जो बाकी बचे हुए चावल हैं हम उसे भी पीस लेते हैं। आप ये जो मिक्सचर बनाएंगे, इस मिक्सचर से आप यकीन नहीं करेंगे कि आप एक ही मिक्सचर से बहुत सारे आइटम बना सकते हैं। तो ये देखिए, जो जितने भी बचे हुए चावल थे हमने पीस लिया। ये लगभग एक बॉल के करीब चावल है और बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो गया है। तो हमें इसी तरह का बैटर चाहिए। और अब इसमें बाइंडिंग के लिए हम डाल देंगे दो चम्मच बेसन। तो इसमें ये देखिए, हमने दो चम्मच बेसन डाला है और डाल देंगे कलर के लिए हल्दी और आधा चम्मच के करीब हमने डाला है धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार हमने नमक डाल दिया है। और ये खड़ा जीरा है, ये जो हम बनाने जा रहे हैं उसमें खड़ा जीरा का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। और ये कुछ सीजनेबल सब्जियां हैं जैसे गाजर, बीन्स, ये कद्दू थे तो हमने उसे कद्दूकस कर लिया है, टमाटर, धनिया पत्ता, हरी मिर्च, शिमला मिर्च, आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हो आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में काट लें। और अब इन सारी सब्जियों को भी हम इसी में डाल देते हैं। ये बहुत ही हेल्दी जो है ब्रेकफास्ट बनकर तैयार होता है और बच्चों से लेकर बड़ों तक को बहुत पसंद आता है। आप इसे सफ़र में ले जा सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, क्योंकि ये हेल्दी के साथ-साथ बहुत ही टेस्टी भी लगता है। तो हमने अब सारी चीज़ें डाल दी हैं और अच्छे से अब इसे मिक्स कर लेंगे। आप देख रहे हैं बैटर ज़्यादा पतला नहीं है, तो बैटर को आपको इसी तरह से गाढ़ा ही रखना है, क्योंकि आप ज़्यादा पतला रख देंगे तो फिर बनाने में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो इस तरह से हमने सारी सब्जियों को डालकर और अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये जो बैटर है इससे आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। आप एक बार बैटर बनाकर रख लें और इसे तीन से चार दिन के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और अलग-अलग चीज़ें बना सकते हैं। तो आज हम जो बनाने जा रहे हैं उसके लिए हम एक पैन ले लिया और उस पर एक चम्मच घी डालकर अच्छे से फैला लें। आज हम बनाने जा रहे हैं बचे हुए चावलों का चीला, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और चावल भी यूज हो जाते हैं और इसमें जो सब्जियां हमने उपयोग की हैं वो भी जो बच्चे हैं ऐसे सब्जियां नहीं खाते, पर अगर आप इस तरह से डाल कर बनाएंगे तो वो खा लेंगे। तो इस तरह से हमने एक बड़ा चमचा बैटर को डाल दिया है और इस तरह से हल्के हाथों से आप फैला दें। ज़्यादा पतला ना रखें और ज़्यादा मोटा भी ना रखें, मीडियम साइज़ में रखें और इसे ढक दें। जब एक तरफ से ये अच्छे से पक जाएगा तभी आप दूसरी तरफ से पलटें, वरना ये टूट जाएगा अगर आप तुरंत ही पलटेंगे तो। तो कम से कम दो से तीन मिनट एक तरफ पकने दें और जब आपको ऊपर की लेयर थोड़ी सी ड्राई लगे तभी आप इसे पलटें। तो ये देखिए ऊपर थोड़ा सा सूखा नज़र आ रहा है, तो अब हम इसे पलट देते हैं और ये बिल्कुल भी नहीं टूटा और बहुत ही आसानी से पलट गया। और ऊपर का कलर देख रहे हैं बहुत ही गोल्डन कलर आया है। तो हम थोड़ा सा घी और दे देते हैं नीचे की साइड के लिए। तो इस तरह से घी हमने डाल दिया और फिर से ढककर दो से तीन मिनट हम दूसरी साइड भी पका लेते हैं और इसी तरह का गोल्डन कलर को आने देते हैं। तो ये देखिए हमने ढक्कन हटा लिया है और हम देखते हैं कि दूसरी तरफ भी गोल्डन हुआ या नहीं। तो ये देखिए दूसरी तरफ भी बहुत अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई हो चुका है। तो हमें इसी तरह चाहिए। अब हम इसे उतार कर प्लेट में रख लेते हैं। तो हमारा एक जो है चावल से बना हुआ वेजिटेबल चीला बनकर तैयार है। ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसी तरह हम एक और बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने दूसरे बैटर का भी बना लिया है और ये वेजिटेबल चीला जो है बनकर तैयार है। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और ये जो चटनी है ये कद्दू के छिलके और बादाम की चटनी है, जिसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी डाल रखी है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और ये जो बैटर बचा है उससे मैं और भी जो रेसिपीज़ लाऊंगी, तो इसके लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और ये चावल से बचा हुआ चीला को ज़रूर इंजॉय करें। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, सफ़र में दे सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी तो है ही, तो इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you.